How to fix Samsung M31 Jio network not showing problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे network not showing problem solve कर सकते हैं। ठीक है, अगर दोस्तों जियो नेटवर्क आपका जो डिवाइस है उसमें नेटवर्क बिल्कुल भी शो नहीं कर रहा है तो आपको कैसे फिक्स करना है, आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। यहाँ पे दोस्तों नेटवर्क शो नहीं करते, ठीक है, ऊपर में। तो दोस्तों यहाँ पे किस तरीके का प्रॉब्लम है, ठीक है, आपको क्या-क्या सॉल्यूशन करना होगा और कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा, सब कुछ दोस्तों आपको इस वीडियो पे जानने को मिल जाएगा। तो अगर दोस्तों आपको फिक्स करना है ये प्रॉब्लम तो इस वीडियो को आप जो है अंत तक ज़रूर देखिएगा। ठीक है, मैं आपको जो सॉल्यूशन यहाँ पे सेटिंग, अ, सॉल्यूशन जो है शो करके बताने वाला हूँ उसको फॉलो कीजिए तो आपका नेटवर्क भी आपको वापस मिल जाएगा, साथ ही साथ आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, और दोस्तों कुछ रीजंस जो है वो भी जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो मैं आपको सबसे पहले तो रीज़न ही बताऊंगा कि क्या रीज़न हो सकते हैं जिसके वजह से नेटवर्क नहीं आ रहा हूँ। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जो प्रॉब्लम होते हैं एक्चुअली में वो दोस्तों कई बार सर्वर की वजह से भी होते हैं। अगर आपके एरिया पे मान लीजिए सर्वर का इशू चल रहा है तो आपको उसके वजह से भी नेटवर्क शो नहीं होगा। ठीक है, सारे साथ दोस्तों सिम डीएक्टिवेट हो गया या फिर सिम पे कोई प्रॉब्लम हो गया तो भी आपको इशू हो सकते हैं। तो सब कुछ दोस्तों इसका जब सिम डीएक्टिवेट हो जाता है तब आपको क्या करना होता है मैं आपको उसका भी तरीका बता देता हूँ, लेकिन बाद में, ठीक है, वीडियो के अंत में मैं आपको वो बताऊंगा। तो अभी दोस्तों आइए कुछ सॉल्यूशन यहाँ पे ट्राई करते हैं। सबसे पहले चीज़ दोस्तों आपको सिम कार्ड को इजेक्ट करना है। ठीक है, सिम कार्ड को मोबाइल से बाहर पे निकाल दे और उसके बाद दोस्तों आपको मोबाइल रिस्टार्ट करना है। रिस्टार्ट करने के बाद सिम को अंदर डालें और चेक करके देखिए कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। अगर सॉल्व हो जाता है ठीक है, अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों आप जाइए कनेक्शंस पे एंड फ्लाइट मोड को इनेबल कर दीजिए। इनेबल करने के बाद दोस्तों करीब आपको एक मिनट वेट करना है और उसके बाद आप मोबाइल नेटवर्क पर जाएंगे एंड नेटवर्क को स्विच करेंगे। पहले आपको थ्री जी सेलेक्ट करना है, उसके बाद दोस्तों जब थ्री जी पे कनेक्ट होगा आपको फोर जी सेलेक्ट करना है, क्योंकि दोस्तों जियो का थ्री जी नेटवर्क नहीं होते। ठीक है, तो आपको फोर जी पे दोबारा से कनेक्ट करना होगा। उसके बाद दोस्तों चेक करके देखिए आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो रहा है या नहीं हो रहा है। चाहे तो दोस्तों आप ए पी एन सेटिंग को भी एक बार रीसेट कीजिए, थ्री डॉट्स पर क्लिक कीजिए, रीसेट और डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करके एक बार रीसेट कर दीजिएगा। रीसेट करने के बाद दोस्तों चेक करके देखिए। ठीक है, या फिर दोस्तों इससे भी काम नहीं हो रहा हो तो आप एक बार बैक करें और स्क्रॉल डाउन करके जनरल मैनेजमेंट पे जाइए, रीसेट पर क्लिक कीजिए, रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर क्लिक कीजिए, अपना सिम सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके मोबाइल पासवर्ड यहाँ पे भर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपका सेटिंग रीसेट हो जाएगा नेटवर्क का। एंड कनेक्शन पे जाइए। अगर दोस्तों ये करने के बाद आपको नेटवर्क शो हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो आप जाइए मोबाइल नेटवर्क पे, नेटवर्क ऑपरेटर्स को सेलेक्ट कीजिए और जो बटन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है इसको बंद करके मैनुअल नेटवर्क सेलेक्ट कीजिए, ठीक है। इसको बंद करते ही दोस्तों आपको कुछ जियो फोर जी नेटवर्क्स मिल जाएगा, तो आपको वो नेटवर्क सेलेक्ट करना है, सिर्फ जियो नेटवर्क पर क्लिक करना है, ठीक है। तो थोड़ा सा टाइम लगता है तो मैं इसको अभी यहाँ पे ऑफ नहीं करूँगा, तो आप ट्राई ज़रूर करके देखिए, ठीक है। मैनुअल नेटवर्क, तो मैनुअल नेटवर्क सेलेक्ट जैसे होगा दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। अगर सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो सिम को दोस्तों किसी दूसरे मोबाइल पे भर के देखिए, ठीक है। सिम कार्ड को दूसरे मोबाइल पे भर के देखिए। अगर दूसरे मोबाइल पे सिम का नेटवर्क शो कर रहा है, सिर्फ आप ही के डिवाइस में नहीं कर रहा है, तो सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लीजिए अपने मोबाइल पे। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोस्तों सिम को दोबारा से डाल के देखिए, अगर सॉल्व हो जाता है ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप अपने मोबाइल को किसी टेक्नीशियन को शो करवा दीजिए, ठीक है। क्योंकि दोस्तों आपके सिम स्लॉट में प्रॉब्लम हो सकते हैं। अगर ऐसी बात नहीं है तो आपका दूसरा कोई सिम है तो उसको अपने मोबाइल पे भर के देखिए, अगर वो काम कर रहे, सिर्फ जियो सिम काम नहीं करे और जियो सिम दूसरे मोबाइल पे अगर काम नहीं करते तो सिम ख़राब हो सकती है। तो आप किसी भी दूसरे नंबर से जियो कस्टमर केयर को कॉल करके पूछ सकते हैं कि आपके सिम के साथ हुआ क्या है, ठीक है। तो ये सब दोस्तों आप यहाँ पे कर सकते हैं फॉलो, एंड यही सब दोस्तों तरीका है। अगर सिम के नेटवर्क शो नहीं करते तो ये सब प्रॉब्लम आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अगर दोस्तों फिर भी प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व नहीं हो रहा है तो आपको दोस्तों जाना है जनरल मैनेजमेंट पे, रीसेट पर क्लिक करना है, फैक्ट्री डेटा रीसेट कर देना है अपने मोबाइल को और रीसेट पर क्लिक करके मोबाइल पासवर्ड भर दें and finally factory data reset होने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पे Jio network not showing problem solve कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.